Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्लास लेके आई हूँ। तो देखिए, आज की इस क्लास में हम polity के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे जो कि आपके आगामी फॉरेस्ट गार्ड के एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो आप सभी लोग हमारी इस क्लास में स्टार्टिंग से लेकर एंड तक बने रहें। तो चलिए आज की इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुंच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, ये भी study with Aim के नाम से ही बना हुआ है और टेलीग्राम चैनल पर रात को आठ बजे क्विज़ का भी आयोजन किया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको क्विज़ के रूप में दिए जा रहे हैं तो आप कोई ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए आज के सेशन को हम स्टार्ट करते हैं और इस सेशन का पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान किस न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति की व्यवस्था करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, भारतीय संविधान सर्वोच्च न्यायालय में तदर्थ न्यायाधीश की नियुक्ति की व्यवस्था करता है। अगला क्वेश्चन है, संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास किसकी शक्तियों से संबंधित है? संविधान का अनुच्छेद दो सौ उनचास संबंधित है राज्यसभा की शक्तियों से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष का नाम कौन निर्देशित करता है? तो देखिए, संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष का नाम निर्देशित करता है लोकसभा अध्यक्ष यानी कि स्पीकर। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया से संबंधित है? तो देखिए, संविधान का अनुच्छेद इकसठ भारत के राष्ट्रपति के महाभियोग की प्रक्रिया से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र एवं भारत के राज्य के बीच शक्ति के वितरण संबंधित तीन सूचियों के नाम बताइए। तो देखिए, केंद्र एवं भारत के राज्य के बीच शक्ति के वितरण से संबंधित तीन सूचियां हैं, संघ सूची, राज्य सूची तथा समवर्ती सूची। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान के अनुसार कौन युद्ध की घोषणा करने अथवा शांति की स्थापना करने के लिए वैधानिक रूप से सक्षम है? करेक्ट आंसर है आपका राष्ट्रपति। अगला देखेंगे, तारकुंडे समिति और गोस्वामी समिति का संबंध भारतीय राज व्यवस्था के किस पहलू से है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तारकुंडे समिति और गोस्वामी समिति का संबंध भारतीय राज व्यवस्था के चुनाव व्यवस्था में आमूल सुधार से है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों में संशोधन करने के लिए संविधान सभा बुलाए जाने का सुझाव दिया? करेक्ट आंसर हो जाएगा गोलकनाथ मामला उन्नीस सौ सड़सठ।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, महिलाओं को पंचायतों में आरक्षण भारतीय संविधान में जिस संशोधन को करके दिया गया वह है। तो देखिए, महिलाओं को पंचायतों में आरक्षण भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा दिया गया? तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बयानबे के द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस राज्य के राज्यपाल को अनुसूचित जनजातियों के संदर्भ में विशेष शक्तियां प्रदान की गई हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश के राज्यपाल को। अगला देखेंगे, हमारी राष्ट्रीय एकता को भंग करने के लिए फूट डालो और शासन करो की नीति को किसने अपनाया? तो देखिए, हमारी राष्ट्रीय एकता को भंग करने के लिए फूट डालो और शासन करो की नीति को अपनाया था ब्रिटिश शासकों ने। अगला क्वेश्चन है आपका, किस संविधान संशोधन में उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों की आयु 60 वर्ष से बढ़ाकर बासठ वर्ष कर दी गई है? तो ये कौन सा संवैधानिक संशोधन है? पंद्रहवां संवैधानिक संशोधन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संसदीय शासन में वास्तविक यानी कार्यपालिका शक्ति किसके पास होती है? तो देखिए, संसदीय शासन में वास्तविक यानी कार्यपालिका शक्ति होती है प्रधानमंत्री के पास। अगला क्वेश्चन है, किसने कहा था राज्य कानून की संतान और जनक दोनों हैं? तो देखिए, यह कथन दिया था मैकाइवर ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत का प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन था? भारत के प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री थे मोरारजी देसाई। अगला क्वेश्चन है, भारत के संसदीय इतिहास में प्रथम बहिर्गमन किसने किया था? तो देखिए, भारत के संसदीय इतिहास में प्रथम बहिर्गमन यानी कि वॉकआउट किसने किया था? मदन मोहन मालवीय ने। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में प्रावधान के अंतर्गत संसद सूची के किस विषय पर राष्ट्रीय हित में कानून बना सकती है? तो देखिए, भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास के प्रावधान के अंतर्गत संसद राज्य सूची के किसी भी विषय पर राष्ट्रीय हित में कानून बना सकती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस संवैधानिक पद धारक को जो कि संसद का सदस्य नहीं है संसद के समक्ष अपना दृष्टिकोण प्रस्तुत करने के लिए बुलाया जा सकता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल को। अगला क्वेश्चन देखेंगे, लोकसभा में किस विधेयक पर आम बहस किस स्तर पर होती है? तो देखिए, लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस किस स्तर पर? द्वितीय वाचन स्तर पर होती है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अन्याय का जन्म वहाँ होता है जहाँ समान लोगों के साथ असमान व्यवहार किया जाता है, और इसी तरह जब असमानों के साथ समान व्यवहार किया जाता है, यह कथन किसका है? यह कथन है अरस्तु का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान को आयोजित एवं संगठित करने का वैदिक आधार था।
भारतीय संविधान सभा को आयोजित एवं संगठित करने का वैधिक आधार क्या था? Cabinet mission. अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत के प्रशासनिक सुधार आयोग ने लोकपाल तथा लोकायुक्त संस्था की स्थापना की सिफारिश किस वर्ष की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत के प्रशासनिक सुधार आयोग ने लोकपाल तथा लोकायुक्त संस्था की स्थापना की सिफारिश की थी वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में व्यय का लेखा तैयार करने का उत्तरदायित्व किसका है? भारत में व्यय का लेखा तैयार करने का जो उत्तरदायित्व है ये है महालेखाकार का। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत के संविधान में नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूचियां किस प्रकार जोड़ी गईं? तो देखिए, भारत के संविधान में नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं अनुसूचियां संविधान संशोधन अधिनियमों द्वारा जोड़ी गई। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत के उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने का संकल्प कहाँ प्रस्तावित किया जा सकता है? देखिए, भारत के उपराष्ट्रपति को पदच्युत करने का संकल्प प्रस्तावित किया जा सकता है केवल राज्यसभा में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा संविधान में नवी अनुसूची परिवर्तित हुई थी? करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रथम संविधान संशोधन उन्नीस सौ इक्यावन अधिनियम द्वारा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संघ का यह कर्तव्य होगा कि बाह्य आक्रमण तथा आंतरिक अशांति से प्रत्येक राज्य की रक्षा करे, ऐसा प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो ऐसा प्रावधान किया गया है भारतीय संविधान के अनुच्छेद पचपन में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान की अनुसूची किस अनुसूची में राज्यों के नाम तथा उनके राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा दिया गया है? तो देखिए, भारतीय संविधान की प्रथम अनुसूची में राज्यों के नाम तथा उनके राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राजनीति के निर्देशक सिद्धांतों से कौन सा अनुच्छेद अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा से के संवर्धन से संबंधित है? तो देखिए, राजनीति के निर्देशक सिद्धांतों से अनुच्छेद इक्यावन अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, केंद्र और राज्यों के बीच होने वाले विवादों का निर्णय करने की भारत के उच्चतम न्यायालय की शक्ति आती है इसकी मूल अधिकारिता के अंतर्गत। अगला क्वेश्चन देखेंगे, यदि किसी मंत्री को विरुद्ध यदि किसी मंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव पारित किया जाए तो क्या होता है? मंत्रिपरिषद को त्याग पत्र देना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के प्रथम राष्ट्रपति थे और वे लगातार दो बार राष्ट्रपति निर्वाचित हुए। वह व्यक्ति जो लगातार दो बार उपराष्ट्रपति रहे कौन थे? तो देखिए, वह व्यक्ति जो लगातार दो बार उपराष्ट्रपति पद पर रहे ये थे डॉक्टर एस राधाकृष्णन। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत के संविधान के नीति निर्देशक तत्व के किस अनुच्छेद में नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता का प्रावधान है? तो देखिए, भारत के संविधान के नीति निर्देशक तत्व के अनुच्छेद चौवालीस में नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संविधान का नवासीवां संशोधन किससे संबंधित है? तो देखिए, भारतीय संविधान का नवासीवां संविधान संशोधन संबंधित है अनुसूचित जनजाति के लिए राष्ट्रीय आयोग के गठन से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार कौन राष्ट्रीय आयोग का अध्यक्ष हो सकता है? तो देखिए, मानवाधिकार संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे के अनुसार केवल भारत के सेवानिवृत्त मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रीय आयोग का अध्यक्ष हो सकता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत के संविधान की चौथी अनुसूची में किसका वर्णन है? तो देखिए, भारतीय संविधान की चौथी अनुसूची में वर्णन किया गया है राज्यसभा के स्थानों के आवंटन से संबंधित जानकारी। ये आपको याद रखना है, राज्यसभा के स्थानों के आवंटन से संबंधित जानकारी भारतीय संविधान के फोर्थ शेड्यूल में वर्णित है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान की किस अनुसूची में राज्यों के नाम तथा उनके क्षेत्र का ब्यौरा दिया गया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा पहली अनुसूची में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस अधिकार को डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा संविधान की आत्मा कहा गया है? तो देखिए, संवैधानिक उपचार का अधिकार, जिसे डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा क्या क्या कहा गया है? संविधान की आत्मा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अवशिष्ट शक्तियां या विषय वे हैं जो संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में शामिल नहीं हैं। बताइए भारत में अवशिष्ट शक्तियां किसके पास हैं? तो देखिए, भारत में अवशिष्ट शक्तियां हैं केंद्रीय सरकार के पास। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संविधान की सूचियों में शिक्षा किस सूची में निर्देशित है? तो देखिए, संविधान की सूचियों में शिक्षा को निर्देशित किया गया है समवर्ती सूची में। अगला क्वेश्चन है, बेगार पर निषेध तथा स्त्रियों के क्रय विक्रय पर रोक कौन सा मौलिक अधिकार लगाता है? तो देखिए, बेगार पर निषेध तथा स्त्रियों के क्रय विक्रय पर रोक कौन सा मौलिक अधिकार? शोषण के विरुद्ध अधिकार लगाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अनुच्छेद 22 के अधीन किसी भी व्यक्ति को बंदी बनाने पर कितने समय के अंदर निकटतम न्यायाधीश के समक्ष प्रस्तुत करना पड़ता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा 24 घंटे में। अगला क्वेश्चन है, संसद के दोनों सदनों में किसी साधारण विधेयक पर मत भिन्नता को मत भिन्नता की स्थिति में कौन सा रास्ता अपनाया जाता है? दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का रास्ता अपनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत के नियंत्रक और महालेखा को किस समिति के मित्र, संरक्षक तथा दार्शनिक के रूप में वर्णित किया जाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा लोक लेखा समिति का। अगला क्वेश्चन है, भारत में नगर पालिकाओं का जनक किसे कहा जाता है? भारत में नगर पालिकाओं का जनक कहा जाता है लॉर्ड रिपन को। सारे ही क्वेश्चन सिलेक्टेड और इम्पोर्टेंट हैं, तो आप सभी लोग एंड तक इस क्लास में बने रहिएगा। आप सभी को आज की ये क्लास पसंद आ रही है तो लाइक कर लें। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लीजिए और सेशन आप सभी लोग शेयर ज़रूर कीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस राज्य के प्रधान को प्रारंभ में सदर रियासत कहा जाता था? तो देखिए जम्मू कश्मीर के प्रधान को प्रारंभ में क्या कहा जाता था? सदर रियासत। अगला क्वेश्चन है, राज्य के क्षेत्र और सीमा में परिवर्तन का अंतिम अधिकार किसे प्राप्त है? करेक्ट आंसर हो जाएगा संसद को। अगला क्वेश्चन देखेंगे, ब्रिटिश सरकार ने राष्ट्रवादियों की संविधान सभा में सभा के गठन की मांग को अप्रत्यक्ष तौर पर अपवादों के साथ किस प्रस्ताव, योजना या एक्ट ने स्वीकार किया था? तो ये था अगस्त प्रस्ताव। अगला क्वेश्चन है, भारत का संविधान बनाने वाली संविधान सभा का गठन किसके अंतर्गत किया गया? भारत का संविधान बनाने वाली संविधान सभा का गठन किया गया कैबिनेट मिशन योजना 1946 के अंतर्गत। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, जर्मनी के वाइमर संविधान से कौन सा प्रमुख लक्षण भारतीय संविधान में लिया गया है? तो देखिए जर्मनी के वाइमर संविधान से राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान मौलिक अधिकारों के निलंबन संबंधी प्रावधान को जर्मनी के वाइमर संविधान से लिया गया है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रीय आपातकाल की उद्घोषणा स्वतः किस मौलिक अधिकार को निलंबित करती है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा स्वतंत्रता के अधिकार को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रपति की मृत्यु के बाद उपराष्ट्रपति राष्ट्रपति का पद कब तक संभाल सकता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा अधिक से अधिक छह माह तक। अगला क्वेश्चन है, राज्यपाल की दोहरी भूमिका से क्या तात्पर्य है? राज्यपाल की दोहरी भूमिका से तात्पर्य है संवैधानिक शासक और केंद्र का एजेंट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अपना कार्यकाल समाप्त होने के पूर्व यदि सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश त्याग पत्र देना चाहे तो वह किसको संबोधित करते हुए त्याग पत्र देगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति या उनके द्वारा नियुक्त व्यक्ति को। अगला क्वेश्चन है, अंडमान निकोबार द्वीप समूह किस उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में आते हैं? अंडमान निकोबार द्वीप समूह आते हैं कलकत्ता उच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार में। अगला क्वेश्चन देखेंगे, केवल भारतीय संसद की आकलन समिति का गठन होता है, केवल लोकसभा के सदस्यों से होता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में व्यय का लेखा तैयार करने का उत्तरदायित्व किसका है? तो देखिए भारत में व्यय का लेखा तैयार करने का उत्तरदायित्व है महालेखाकार का। अगला क्वेश्चन है, विनियोग अधिनियम सरकार को किसने धन विनियोग करने के लिए अधिकृत करता है? विनियोग अधिनियम सरकार को किस धन विनियोग के लिए अधिकृत करता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा संचित निधि से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना का अधिकार किसे है? तो देखिए नई अखिल भारतीय सेवा की स्थापना का अधिकार है भारतीय संसद को।
अगला क्वेश्चन है, संघ लोक सेवा आयोग की स्थापना भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत की गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, संघ लोक सेवा आयोग की स्थापना भारतीय संविधान के अनुच्छेद 315 के अंतर्गत की गई है। अगला क्वेश्चन है, एक ही समय यदि राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति दोनों का पद रिक्त हो जाए तो राष्ट्रपति के कृत्यों का निर्वहन कौन करता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत का मुख्य न्यायाधीश। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकरण प्रदान किए जाते हैं? तो ये है अनुच्छेद 18, जिसके प्रावधानों के अंतर्गत भारत सरकार द्वारा भारत रत्न, पद्म विभूषण आदि अलंकरण प्रदान किए जाते हैं। अगला है देखिए, कौन से मूल अधिकार राष्ट्रपति के द्वारा तीन सौ बावन के अंतर्गत आपातकाल की घोषणा किए जाने पर भी न्यायालय द्वारा प्रवर्तित किए जा सकते हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा जीवन एवं दैहिक स्वतंत्रता के अधिकार। अगला क्वेश्चन है, यदि कोई व्यक्ति संसद के किसी भी सदन का सदस्य न हो तो वह केंद्र में कितनी अवधि से अधिक मंत्री नियुक्त नहीं हो सकता? अगला क्वेश्चन है, छह महीने की अवधि से अधिक तक। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संविधान के किस अनुच्छेद में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति हेतु सेवाओं में आरक्षण का प्रावधान किया गया है? तो देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 335 में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति हेतु सेवाओं में आरक्षण का प्रावधान किया गया है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति को परिभाषित करता है? तो भारतीय संविधान का ये अनुच्छेद है तीन सौ छियासठ। अगला क्वेश्चन है, लोक लेखा समिति में बाईस सदस्य होते हैं। तो देखिए, लोक लेखा समिति में बाईस सदस्य होते हैं, पंद्रह लोकसभा के तथा सात राज्यसभा के। अगला क्वेश्चन देखेंगे, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष किस आयु से अधिक होने पर नहीं बने रह सकते? करेक्ट आंसर हो जाएगा सत्तर वर्ष की आयु के बाद। अगला क्वेश्चन है, वह रिट जो भारत में उच्च न्यायालय तथा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किसी व्यक्ति या अथवा व्यक्ति समुदाय को आदेश देती है कि वह अपना कर्तव्य पालन करे, कहलाती है। ये कहलाती है परमादेश रिट। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा राजाओं की उपाधियों, विशेषाधिकारों तथा प्रिवी पर्स को समाप्त किया गया? करेक्ट आंसर हो जाएगा छब्बीसवें संविधान संशोधन के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रपति को किससे वेतन दिया जाता है? तो देखिए, भारत के राष्ट्रपति को वेतन दिया जाता है भारत की संचित निधि से। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान के अनुसार लोकसभा के चुनाव लड़ने की न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता क्या है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऐसी किसी योग्यता की आवश्यकता नहीं है।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, हिंदू आचार संहिता को लेकर प्रधानमंत्री से किस राष्ट्रपति का विवाद हुआ था? करेक्ट आंसर हो जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में वर्तमान में कितने अनुच्छेद व कितनी अनुसूचियां हैं? तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा 442 अनुच्छेद और 12 अनुसूचियां। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ष गोवा सहित अन्य पुर्तगालियों बस्तियों को भारतीय संघ का राज्य क्षेत्र बनाया गया? तो ये वर्ष था वर्ष उन्नीस सौ बासठ। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान के अनुसार कौन युद्ध की घोषणा करने अथवा शांति की स्थापना करने के लिए वैधानिक रूप से सक्षम है? करेक्ट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या लोकसभा राज्यसभा द्वारा धन विधेयकों के लिए की गई सिफारिशों को मानने को बाध्य है? करेक्ट आंसर हो जाएगा नहीं। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा स्पीकर अपना पद छोड़ देता है। तो देखिए लोकसभा स्पीकर जो होता है ये अपना पद छोड़ देता है नई लोकसभा की प्रथम बैठक से ठीक पहले। अगला क्वेश्चन है, भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के अधीन राष्ट्रपति द्वारा आपात उद्घोषणा कब की जा सकती है? करेक्ट आंसर हो जाएगा मंत्रिपरिषद के लिखित परामर्श पर। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत में सार्वभौम वयस्क मताधिकार किसके द्वारा प्रदान किया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत के संविधान के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, निर्वाचन आयोग में वर्तमान में कुल कितने आयुक्त हैं? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका तीन। अगला क्वेश्चन है, जब संविधान के अतिक्रमण के लिए राष्ट्रपति पर राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाना हो तब आरोप किसके द्वारा लगाया जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा संसद के किसी भी सदन द्वारा। अगला क्वेश्चन है आपका, राज्य लोक सेवा आयोग का सदस्य कदाचार के आरोप में तभी हटाया जा सकता है जब जांच की गई हो। तो किसके द्वारा जांच की गई हो? भारत के उच्चतम न्यायालय द्वारा जांच की गई हो। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संविधान की प्रारूप समिति के समक्ष प्रस्तावना को किसने प्रस्तावित किया? तो करेक्ट आंसर है आपका पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो ओके गाइस, आज के सेशन में इतना ही। I hope आप सभी को आज का ये सेशन काफ़ी पसंद आया होगा। अगर आप सभी को आज का ये सेशन पसंद आता है तो इस सेशन को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए मिलते हैं एक नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियोज़ के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।